हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करता हूं दोस्तों आपका आपके अपने ही परिवार परीक्षा adda में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं केमिस्ट्री की। दोस्तों ये केमिस्ट्री के 500 क्वेश्चन की सीरीज आपकी स्टार्ट हो चुकी है और आज से एग्जाम तक आपको केमिस्ट्री के 500 टॉप मोस्ट क्वेश्चन मिलेंगे। और आज की क्लास स्टार्ट होती है और आज का हमारा टॉपिक बन रहा है atomic structure. दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर वीडियो पसंद आए तो। चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, H2SO4 का अणुभार होगा। H2SO4 का अणुभार होगा। तो दोस्तों कैसे कैलकुलेट करते हैं अणुभार, चलिए बात करते हैं आज हम लोग। देखिए आपका H2SO4 की बात किया हुआ है, ठीक है ना। तो किसी भी चीज़ का अणुभार यानी कि मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट करने के लिए हमें इसका एटॉमिक वेट याद होना चाहिए, ठीक है ना। तो एटॉमिक वेट क्या हो जाएगा दोस्तों हाइड्रोजन का 1, ठीक। कितने अणु हैं, दो अणु हैं हाइड्रोजन के, ठीक है ना। सल्फर का एटॉमिक वेट क्या हो जाएगा दोस्तों, तो आप जानते हैं 32। ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन का 16, और देखिए ऑक्सीजन के कितने अणु हैं तो 4 से आप मल्टीप्लाई करा दीजिए, 4 से मल्टीप्लाई करा दीजिए, ठीक है ना। अब देखिए कितना हो जाएगा, 2 प्लस 32 प्लस 64, इन सबको हम ऐड कर लेंगे तो आ जाएगा हमारा 98। तो ये हो गया आपका मॉलिक्यूलर मास। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सत्य हो जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनमें से कौन सबसे पहले द्रवित होगा। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे पूछा है इनमें से कौन सबसे पहले द्रवित होगा। तो इसके लिए भी आपको मॉलिक्यूलर मास निकालने की बहुत ज़रूरत होगी, क्योंकि मॉलिक्यूलर मास निकाले बिना आप ये नहीं बता सकते हैं कि इनमें से कौन सबसे पहले द्रवित होगा। दोस्तों आप इतना तो जानते ही हैं कि मॉलिक्यूलर मास जिसका ज़्यादा होगा वह भारी होगा, ठीक है, और जो सबसे भारी होगा वो सबसे पहले द्रवित हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। फिर से सुन लीजिए, जो सबसे भारी तत्व होगा वह सबसे पहले द्रवित हो जाएगा। तो आइए हम लोग यहाँ पर मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट करते हैं। चलिए दोस्तों, आपको पता है कि सल्फर का एटॉमिक वेट कितना होता है, फटाफट से बताइए दोस्तों। देखिए आपको कुछ करना नहीं है, सल्फर का कितने अणु हैं, एक अणु है, प्लस ऑक्सीजन के कितने अणु हैं, दो अणु हैं, और एटॉमिक वेट होता है 16, ठीक है ना। सल्फर की जगह भी आप लिख सकते हैं यहाँ पर, सल्फर का कितना होता है आप जानते हैं बत्तीस into one plus thirty two. आपका देखिए एस ओ टू का क्लियर हो गया कि 64।
लिखते चलिएगा दोस्तों, नोट करते चलिएगा। SO2 का मॉलिक्यूलर वेट आपने निकाल लिया है 64, ठीक है। आइए हम लोग CO का निकालते हैं। तो देखिए कार्बन, कार्बन के कितने अणु हैं, वन, ऑक्सीजन के एक अणु है, ठीक है। कार्बन का आपका 12 होता है तो 12 into one plus sixteen into one, इसको आप ऐड कर लेंगे तो कार्बन मोनोऑक्साइड यानी कि CO का क्या हो जाएगा आपका, तो आप कहेंगे 28। इतनी बात क्लियर हो गई। चलिए NO2 का निकालते हैं। देखिए नाइट्रोजन के एक अणु है और नाइट्रोजन का एटॉमिक वेट होता है 14, 14 इंटू वन, ठीक है, प्लस ऑक्सीजन के देखिए ऑक्सीजन का होता है एटॉमिक वेट 16 और 16 और कितने अणु हैं तो आप कहेंगे दो अणु हैं, तो 16 गुणे दो, तो यहाँ से 32, 16 दूना बत्तीस और 14 46, ठीक है। तो देखिए दोस्तों SO2 का आपने निकाला 64 आया था आपका, CO का आपने निकाला आपका 28 आया था मॉलिक्यूलर मास, NO2 का निकाला आपने तो 46 आया था दोस्तों, ठीक है ना। चलिए हम लोग CCl4 का भी निकाल के देख ही लेते हैं। तो चलिए दोस्तों CCl4 का निकालते हैं। CCl4 carbon एक अणु है, क्लोरीन के चार अणु हैं, ठीक है ना। अब दोस्तों सुनिए, कार्बन का एटॉमिक वेट 12 इंटू वन बारह हो जाएगा, क्लोरीन का होता है दोस्तों 35, क्लोरीन का जो एटॉमिक वेट होता है वो होता है 35, तो इंटू फोर, अगर हम क्लोरीन के एटॉमिक नंबर की बात करते हैं तो 17 होता है और एटॉमिक वेट होता है 35, ठीक है। तो 12 प्लस यहाँ से आप इसका मल्टीप्लाई कराएंगे दोस्तों तो आपका आएगा 140 और आंसर आपका आ जाएगा 152। तो यहाँ से आप देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा मॉलिक्यूलर वेट किसका है, CCl4 का, ठीक। तो सबसे भारी कौन होगा, CCl4। तो सबसे पहले द्रवित भी कौन होगा, CCl4। आपका यहाँ पर आंसर डी सत्य हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है यदि सल्फर का परमाणु क्रमांक 16 है तो सल्फर में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे। दोस्तों बहुत ध्यान से देखना है आपको, सल्फर का परमाणु क्रमांक कितना कह रहे हैं, ये 16 कह रहे हैं। सल्फर का परमाणु क्रमांक कितना कह रहे हैं, 16, ठीक। 16 एटॉमिक नंबर हो गया और इसका एटॉमिक वेट होता है 32, आप जानते हैं, मैं बता चुका हूं आपको, ठीक है। तो इसे आप लोग कहते हैं एटॉमिक नंबर। एटॉमिक नंबर को आप लोग जेड से डिनोट करते हैं, इसे कहते हैं एटॉमिक वेट, इसको आप लोग ए से डिनोट करते हैं दोस्तों, ठीक है ना। तो किसी भी तत्व का जो एटॉमिक नंबर होता है वह उसकी प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है। बहुत ध्यान सुनना है, किसी भी तत्व का जो एटॉमिक नंबर होता है वह उसकी प्रोटॉन प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है, और जो प्रोटॉन होते हैं वो इलेक्ट्रॉन के बराबर होते हैं। बहुत ध्यान से, जो प्रोटॉन होते हैं वो इलेक्ट्रॉन के बराबर होते हैं। मतलब यहाँ से आप एक चीज़ देख रहे हैं कि सल्फर में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तो 16 एटॉमिक नंबर है, जेड 16 है, तो प्रोटॉन भी 16 होंगे और इलेक्ट्रॉन भी 16 होंगे। आपका यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इनमें से जिस तत्व का आयन एक प्रोटॉन के बराबर है, बहुत ध्यान से देखिए दोस्तों, कह रहा है कि जिस तत्व का आयन एक प्रोटॉन के बराबर है, तो दोस्तों जो बेसिक फॉर्मूला होता है, जो बेसिक सूत्र होता है, देखिए वन एच वन, इस तरह से आप नोट करते हैं कि हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो भी वन होता है, जो एटॉमिक वेट होता है वो भी वन होता है। तो यहाँ पर प्रोटॉन, तो देख रहे हैं आप जेड एटॉमिक नंबर बराबर किसके, प्रोटॉन के, तो वन हो जाएगा यहाँ पे आंसर, तो जेड हो जाएगा आपका, ठीक है ना। अगर आपसे यही पूछ लेता कि हाइड्रोजन में न्यूट्रॉनों की संख्या निकालिए, तो दोस्तों न्यूट्रॉन एन बराबर होता है ए माइनस जेड। अब ए क्या है, ए है एटॉमिक वेट और जेड क्या है, जेड है आपका एटॉमिक नंबर, ठीक है ना दोस्तों। तो एटॉमिक वेट वन होता है और एटॉमिक नंबर भी वन होता है हाइड्रोजन का, तो यहाँ पे आ जाता है आपका जीरो। तो हाइड्रोजन का अगर हम कहते हैं न्यूट्रॉन की संख्या तो जीरो, प्रोटॉन की संख्या पूछेगा तो एक, इलेक्ट्रॉन की संख्या तो अभी आप कहेंगे एक। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अल्फा कण प्रकृति से होते हैं, पूछा है यहाँ पे अल्फा कण प्रकृति से होते हैं, तो दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा पॉजिटिव। अल्फा कण प्रकृति से कैसे होते हैं, तो आंसर लगा देंगे आप पॉजिटिव होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन नियॉन गैस के सम इलेक्ट्रॉनिक होगा। दोस्तों बहुत ध्यान से देखना है कि इनमें से कौन नियॉन गैस के सम इलेक्ट्रॉनिक होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन दिया हुआ है M G plus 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 का मतलब हो गया पॉजिटिव चार्ज, धनायन है। सोडियम भी आपका यहाँ पर प्लस चार्ज लगा हुआ है, ये भी धनायन है। ओ पर डबल माइनस चार्ज लगा हुआ दोस्तों, ठीक है ना। तो इनका पूछना है कि कौन सा सम इलेक्ट्रॉनिक है। सम इलेक्ट्रॉनिक का मतलब होता है कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसकी समान है, ठीक है। तो उसके लिए पहले हमें यह जानना पड़ेगा कि एटॉमिक नंबर कितना है, ठीक है। तो आप जान लीजिए दोस्तों, नियॉन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो होता है टेन, ठीक। नियॉन का जो एटॉमिक नंबर होता है होता है दस, और मैंने आपको अभी बताया है कि एटॉमिक नंबर प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है और प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होती है। तो मतलब नियॉन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी आ गई है, टेन, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं एम जी प्लस प्लस में। अब एम जी प्लस प्लस आपको निकालना है तो आपको ये जानना पड़ेगा कि एम जी का यानी कि मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, तो 12 होता है। ये चीज़ आप ध्यान रखिए, 12 होता है मैग्नीशियम का, ठीक है। इसका हम लोग इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल सकते हैं, दो आठ और दो, दो आठ और दो, ठीक है। तो ये होता है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। और आधुनिक केमिस्ट्री कहती है कि जो अंतिम कक्षा में अष्टक बनाने के लिए हमें आठ इलेक्ट्रॉनों की जरूरत होती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है ना, यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है, चार से कम, चार से कम है, आपको ये भी देखना है चार से कम है। अगर दोस्तों चार से कम है इलेक्ट्रॉनों की संख्या है तो इलेक्ट्रॉनों को जो बाहरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन हैं उनको डोनेट कर देगा, मतलब कि दो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, दान कर देगा, ठीक है। और दान करके बाहरी कक्षा में अष्टक क्या बना लेगा, दो आठ, ठीक। अब कितने इलेक्ट्रॉनों को दान किया है, दो इलेक्ट्रॉनों को दान किया है, दो इलेक्ट्रॉनों को दान किया है तो Mg के ऊपर हम लोग डबल पॉजिटिव का चार्ज लगा देंगे, ठीक है। मतलब Mg double positive का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, दो और आठ, और दो और आठ को आप जोड़ते हैं तो आता है दस। तो नियॉन का इलेक्ट्रॉन नंबर यानी कि इलेक्ट्रॉन नंबर कितना है, दस है, यानी कि आपका Mg plus plus और नियॉन तो बराबर हो गए, इक्वल हो गए, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग सोडियम को भी चेक कर लेते हैं थोड़ा। देखिए सोडियम का होता है ग्यारह, ठीक है। अब देखिए दो आठ एक, इस तरह से तोड़ेंगे आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। एक देखिए बाहरी कक्षा में है, दान कर देगा और अपने अष्टक को पूरा कर लेगा, दो और आठ। अगर एक दान किया है तो सोडियम के ऊपर कितना पॉजिटिव चार्ज लगेगा, कहेंगे एक पॉजिटिव चार्ज यानी कि Na plus, और Na plus का आपका हो जाएगा दस, Na plus का क्या हो जाएगा आपका दस, ठीक है ना। और Na plus देखिए दस कहाँ से हो रहा है, तो दो आठ का जोड़ कर देंगे दस, ठीक है ना। कोई कोई दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं होगी दोस्तों। तो आपका Na plus और Mg plus ये दोनों किसके बराबर हैं, नियॉन के बराबर हैं। चलिए तीसरा बचा हुआ है O माइनस माइनस, ठीक है। चलिए इसको भी चेक कर लेते हैं एक बार दोस्तों। देखिए ऑक्सीजन का जो परमाणु क्रमांक होता है वो होता है आठ, आप जानते हैं, तो दो छः। अब देखिए दोस्तों बाहरी कक्षा में चार से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, बाहरी कक्षा में चार से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन है, तो इस बार डोनेट ना करके बल्कि क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा, लेगा, ठीक है, और अपने अष्टक को पूरा करेगा, अपने अष्टक को पूरा करेगा। और अष्टक को पूरा करने में कितने इलेक्ट्रॉनों की कमी है, तो आप कहेंगे दो इलेक्ट्रॉनों की कमी है, तो दो जोड़ दीजिए, छः दो आठ हो जाएगा आपका, ठीक है ना। तो दो और आठ अपने अष्टक को पूरा कर लेगा। अब चूंकि दो इलेक्ट्रॉन इसने बाहर से लिए हैं, दो इलेक्ट्रॉन इसने बाहर से लिए हैं, मतलब कि इस पर दो निगेटिव चार्ज आप लगा दीजिए, ऑक्सीजन डबल निगेटिव कितना हो जाएगा आपका, दस हो जाएगा इसका एटॉमिक नंबर। मतलब कि ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, इन सबका इलेक्ट्रॉन संख्या दस होती है और नियॉन की भी इलेक्ट्रॉन संख्या दस होती है, ठीक है। यहाँ से आपका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव. दोस्तों अगर क्वेश्चन ये वाला समझ में नहीं आया है तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि इस क्वेश्चन को आप लोग फिर से एक बार देखिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में पूछ सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सबसे भारी है? तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इनमें से सबसे भारी है आपका प्रोटॉन, इनमें से सबसे भारी है आपका प्रोटॉन दोस्तों, ठीक है ना। जानते रहिए इनमें से सबसे भारी कौन सा है, तो आप कहेंगे प्रोटॉन 1.67 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन चार्ज होता है, मास होता है इसका। अगर हम इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉन का होता है आपका One point six three. Electron का होता है आपका one point six three into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, ठीक है ना? बात समझे आप? कितना होता है दोस्तों? इलेक्ट्रॉन का इलेक्ट्रॉन का होता है आपका, सॉरी सॉरी, न्यूट्रॉन का होता है, न्यूट्रॉन का होता है आपका one point six three into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, ठीक है ना? अगर हम लोग इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉन का होता है nine point one into ten की पावर माइनस थर्टी वन, ठीक है। ये सभी किसमें थे? केजी में थे, क्योंकि ये द्रव्यमान हम लोग बता रहे थे इसका, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? प्रोटॉन सत्य हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। परमाणु में नाभिक की खोज किसने की थी? आंसर लगाइए दोस्तों फटाफट से, रदरफोर्ड ने। परमाणु में नाभिक की खोज किसने की थी? आंसर लगा दीजिए, रदरफोर्ड ने की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एनोड किरणों की खोज किसने की थी? गोल्डस्टीन ने की थी। एनोड किरणों की खोज किसने की थी? गोल्डस्टीन ने की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इनमें से कौन ए आर यानी कि ऑर्गन के सम इलेक्ट्रॉनिक है? तो दोस्तों आपको इसके लिए ए आर का परमाणु क्रमांक पता होना चाहिए, ठीक है, तभी आप इस सवाल को लगा सकते हैं दोस्तों। अगर हमें पता चल जाए कि ऑर्गन का यानी कि ए आर का जो परमाणु क्रमांक है वो कितना होता है, तो इस सवाल को हम आसानी से लगा सकते हैं दोस्तों, ठीक है ना। तो आप ध्यान देंगे थोड़ा सा कि जो ऑर्गन होता है इसका परमाणु क्रमांक होता है 18। कितना होता है दोस्तों? 18, 18, ठीक है। तो आप ये बात अगर आपको ध्यान है, आती है, तब आप इस सवाल को बड़े आसानी से लगा सकते हैं, ठीक है ना। बहुत ध्यान से देखेंगे, सम इलेक्ट्रॉनिक का मतलब होता है इलेक्ट्रॉन की संख्या समान। अब देखिए अगर हम लोग पोटेशियम की बात करते हैं तो पोटेशियम का जो परमाणु क्रमांक होता है वो होता है 19, और परमाणु क्रमांक अगर 19 है भाई तो प्रोटॉन की संख्या 19 होगी, प्रोटॉन की संख्या 19 है तो इलेक्ट्रॉन की संख्या भी 19 ही होगी, ठीक है। तो देखिए दोस्तों 19 है, इसको अगर हम तोड़ते हैं तो 2 8 8 8 2 10 1 8 18 और 1 19, मतलब अंतिम कक्षा में एक है, ठीक है, 4 से कम है, अंतिम कक्षा में 4 से कम है और अष्टक बनाना चाह रहा है ये। अष्टक बनाने के लिए इस एक को क्या करेगा? डोनेट कर देगा। इस एक को क्या करेगा दोस्तों? डोनेट कर देगा और डोनेट करके अपने अष्टक को पूरा कर लेगा। और जब डोनेट किया है तो इस पर कैसा चार्ज लगेगा? प्लस चार्ज लगेगा, ठीक है। 2 8 8, अगर आप जोड़ते हैं इसको तो 8 8 16 2 18, ठीक, मतलब पोटेशियम के ऊपर प्लस चार्ज का परमाणु क्रमांक या इलेक्ट्रॉन की संख्या 18 है और ऑर्गन की भी वही है, तो आपका ये आंसर तो बिल्कुल सत्य हो जाएगा। <coughs> चलिए कैल्शियम का देखते हैं, क्या कैल्शियम का हो पाएगा? चलिए देखते हैं। कैल्शियम का होता है 20, तोड़ दीजिए 2 8 आठ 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 सोलह दो अट्ठारह दो बीस, ठीक। चार से कम है, दो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, दो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेगा, दो आठ आठ अपना अष्टक पूरा करेगा, आठ आठ सोलह दो अट्ठारह बना लेगा, और चार्ज जब दो इलेक्ट्रॉनों को किया है डोनेट तो प्लस प्लस डबल प्लस का चार्ज लग जाएगा, ठीक है। तो आपका ये भी आंसर सही, ये भी आंसर सही, मतलब आपका आपका क्या हो जाएगा ए और बी बोथ, ये आंसर आपका यहाँ पर सत्य हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस परमाणु मॉडल को रेसिन मॉडल के नाम से जानते हैं? तो दोस्तों बहुत ध्यान से सुनिए, जे जे थॉम्सन महोदय ने जो मॉडल दिया था, डिस्चार्ज ट्यूब मॉडल दिया था जे जे थॉम्सन महोदय ने, और जे जे थॉम्सन महोदय के डिस्चार्ज ट्यूब मॉडल को यानी कि विद्युत विसर्जन नलिका मॉडल को ही हम रेसिन मॉडल के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा नन ऑफ दीज, क्योंकि यहाँ पर जे जे थॉम्सन नहीं है। चलिए अगला, इनमें से किसके मॉडल को सौर मंडल मॉडल कहते हैं? दोस्तों सौर मंडल मॉडल रदरफोर्ड के मॉडल को कहते हैं। और पूछ ले आपसे गोल्ड फॉयल मॉडल, तो गोल्ड फॉयल मॉडल भी रदरफोर्ड के मॉडल को ही कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा मॉडल गोल्ड फॉयल पर आधारित है? देखिए दोस्तों सोलर सिस्टम मॉडल, यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा solar system model. Solar system model या गोल्ड फॉयल प्रयोग मैंने अभी भी बताया आपको कि किसने किया था, तो रदरफोर्ड महोदय ने, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से नाभिकीय भौतिकी का जनक, दोस्तों नाभिक का जनक, नाभिक के खोजकर्ता तो भी आप लगाएंगे रदरफोर्ड, नाभिकीय भौतिकी का जनक तो भी आप लगाएंगे रदरफोर्ड, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विद्युत विसर्जन नलिका प्रयोग, विद्युत विसर्जन नलिका प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो आपका आंसर होगा जे जे थॉम्सन के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा परमाणु मॉडल क्वांटम ऊर्जा स्तर पर आधारित है? कहा है क्वांटम ऊर्जा स्तर पर आधारित है, तो ये होगा आपका नील बोहर। नील बोहर, नील बोहर ने कहा था कि जो परमाणु मॉडल है वो क्वांटम ऊर्जा स्तर पर आधारित है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, समस्थानिक में समान होते हैं, समस्थानिक में समान होते हैं। चलिए दोस्तों ये क्वेश्चन आप मुझे बताएंगे, इसका आंसर आपको मुझे देना है, ठीक है दोस्तों। तो आज की क्लास को हम यहीं रोकेंगे दोस्तों, और उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको क्लास बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको क्लास पसंद आई हो तो फटाफट से लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए दोस्तों। अगली क्लास कल मिलेगी आपको, और तैयारी अपनी बनाए रखिएगा दोस्तों, और पढ़ते रहिएगा इसी तरह से। जो चीज़ें समझ में नहीं आई हों आज के लेक्चर में उसको एक बार आप फिर से रिपीट कर लीजिएगा, क्योंकि ये सभी चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज की क्लास को यहीं रोकते हैं, मिलते हैं कल। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।